साथियो अभी अभी एक rescue call आया है जिसमें बताया जा रहा है monitor lizard जिससे हम लोग गोईरा के नाम से जानते हैं ये बिल्कुल non-venemus होता है और telephone exchange के हमारे मनोश सर ने हमें call किया है कि उसके बगान में कहीं घुम फिर रहा है उनका कहना है कि ये बहुत ज़्यादा जहरीला है लेकिन monitor lizard बिल्कुल non-venemus है चली आज rescue operation में देखा जाए कौन सा monitor lizard हम लोग rescue कर पाते हैं दीख रहा है सर आठेचे शेश्या चली देखा जाए कौन साब monitor lizard होगा बड़ा साइज है कि इदर जाता होगा अंदर में ही अंदर में ही अंदर में ही आ जाए अंदर जुता हो पहने वह वह उना चली बाद में ये चुटास आगे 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 अब यह जैए नमस्का सर अगने मिलाए नमस्का सब्सक्राइब यह तो मुण पर दीजिए आप यह यह अठोखने लुख और यह विए बिल्कुल नौं भेने में से यह बिल्कुल जाहिला नहीं होता है लिकिन कुछुला रूप सर इसका देखिये प्ला टोपी दीजिए अमें टोपी दीजिए उगरू रूप देखिये घुखे देखिये देख रहा है तो आ आवाज द नजर में आ चुका है अब इसका एक ही अस्थान है वह है पंचत पहाँ पंचत पहाँ यह अब जाएगा कुछ ने देखिए ना इसा उग्र रूप देखिए वहीं से वार करेगा कैमरा लेकिया यह समने अपरी बाब लग रहा है कोई हेलिकाप्टर उड़ेने वाला है बहुत संदर सर को हम चाहेंगे कि मेरे सामने आए आईये प्लीज कम आईये आज का डेट में इंसान जहरिले हैं मनुस सबसे जहरिला हो चुका है चुकि करोना काल है हमारे उत्तर परदेश की जितने भी भाई अगर देख रहे हैं तो ध्यान से सुनियेगा मेरी बात आप लोग जो कॉमेंट्स बॉक्स में लिखते हैं कि मुबाराग जी आपको कोई नॉलेज नहीं है तो ये बताया फोन करके कि मुबाराग जी ये काटने के बाद पूँच से मार देते हैं तो जहर चाहर जाएगा ये भी बिलकुल अंधिश्वास है बिलकुल अंधिश्वास है ये बिलकुल जहरिला नहीं है हाँ हाँ इसका एक ही अस्थान है वह हमारा पंचत पहार देखने में अध्भूत सबसे अध्भूत लेगिन सर ये अगर काटता है ना जिस जगह ये काट लेता है उस जगह बैक्टरिया को छोड़ देता है इसलिए जिस जगह ये काटता है साथियो वहां आप डिटॉल चाहे सेबलों से साब सुत्रा कर लें और एक टीटी जरूर लगा लें नहीं तो वहां इंफेक्षन होके घ्खा होने का चांस बहुत जादा है इसलिए ये बिल्कुल नॉन भेने मेंस है और साथि सर सुनियेगा मेरी बात को पुराना जमाना का लोग कहते थे कि इसको रसी से बान करके बील्डिंग में ठेका जाता था और चोर और डाकू उस प जहरिला नहीं है आज का डेट में इंसान जहरिले है ये नाखुन है ये सडा गला मांस को खा लेते हैं एक दूसरा छोटा-छोटा मेढ़ा इसमॉल रैट इसको पसंद है बहुत ज्यादा और सबसे ज्यादा पसंद था आज हमारे सर का घर कि वहां जाएंगे घुमते फिरते फोरेश्ट से यहां आ गया अब इसका असली अस्थान कहा है पंचित पहा जहां ये हमेशा हमेशा के लिए प्रकिर्तिक परवेश में फिर से ये घुमता फिरता रहेंगे और ये अभी बच्चा है और बड़ा होगा और बड़ा साइज होगा इसलिए डरे नहीं देख रह चाहेंगे कि फिर से छोड़ करके सरा ऐसा नहीं यह तुरांद हम लोग पकड़ा लेंगे फिर से छोड़ना चाहेंगे सबसे अद्भूद देखने में नेवले की तरह लगता है कोई मंगूस है लेकिन ये बिल्कुल जहरी ला नहीं है फोड़ा सा भी जहरी ला नहीं है इसमें जहर होता ही नहीं है लेकिन गुस्यल रूप तो देखिए इसका हाँ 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 इसका जो गुस्या का रूप है वह हमको काफी पसंद है साथियो आज ही हमें इसे रिलीज करना है एक ऐसा वाता ओरन में रिलीज कर देंगे दुबारा ये इंसानी बस्तियों में आ जाए देख रहा है मूँ खोल देखिए इस बहुत ही सुन्दर अद्भूत नौन विनेमस कुछ लोग उत्तर परदेश के जिनों ने हमें बताया कि मुवारक जी आप कुछ नहीं जानते हैं इसके बारे में हमें विसेस जानकारी है खास करके मोनीटर लीजर्ड जहरिला होता ही नहीं है थोड़ा सा भी इसमें जहर नहीं है लेकिन मुव में बैक्टरिया है अगर बाइट करता है तो आप डॉक्टर से जरूर संपर्क करें और वहां डिटॉल से शाब सुथरा करके एक टीटी जरूर लगवा ले और नहीं है मुवारक जी के रहते हुए हम लोग बहुत सेफ है कभी भी कोई परिशानी होती मुवारक जी एक फोन पे पांच मिनट में हाजिर हो जाते हैं और लोगों का सुरच्छा का बहुत ध्यान देते हैं वालब मुवारक जी है तो हम लोगों के अंदर डर नहीं है एक हिसाब यह कहा जा सकता है यह वीडियो हमारे मोदी सर जो है दुरगापूर में उनको हम लोग भेजेंगे है ना वह तो खुद एक्टो जनतु प्रेमी इंसान है तो साथियो इसे परियावरन में बचे रहना बहुत ज्यादा जोरी है चुकि मान लिजे सड़ा गला मांस कौन जाते हैं मोनीटर लिजेट यह खास करके देखीगा कोई जानौर अगर मर गया है तो हाँ इसके नाक में इतना सिंसर है कि इस मिल को ठीक पहचानते हुए वहां तक पहुंच जाता है तो ठीक है साथियो आपने देखा कि सा मोनीटर लिजेट हमने रेस्क्यू किया और ध्य बिल्कुल अंद विश्वास है अंद विश्वास पर मत जीए एक टाइम मत खाये अपना बच्चों को इसकूल में पढ़ाइए भले जारखंड का इसकूल हो या वेस्ट बेंगॉल का इसकूल हो सिच्छा के बिना ही जीवन अधूरा है सिच्छा है तो हर चीज है सिच्छ अगर नहीं है तब तो फिर मोटा मोटा तावीज बांदेंगे करोना का कोई इलाज तावीज नहीं आया है सिर्फ लोग तावीज बांद रहेगी भाई भूत प्रेत डाइन यह बिल्कुल नहीं है बिल्कुल अंद विश्वास है तो साथियो इन ही साथ सब्दों के साथ और एक दो मिनट का समय लेंगे यह उत्तर परदेश में जो आप से छुपा हुआ नहीं है यूटूब के चैनल के माइधम से हमने देखा हम भारत सरकार से मांग करते हैं कि तीन महिने में उन रैपिष्टों को फासी होना चाहिए को कोई हमारा भारत का दमाद नहीं है इंडि 24 फासी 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 इसके सिवा कुछ नहीं आज बेटियों खास करके यह देश पर बेटियों पर बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है बेटी है तो देश है हर बेटियों की सुरच्छा इस देश की सुरच्छा जैहिन जैभारत और हम गर्व से कहेंगे सर बंदे मातरम हैं लेकिन उनके चैन पर निर्भर करता है कि उनकी कीमत मिलेगी या चुकानी पड़ेगी सफलता हमेशा अच्छे बिचारों से आती है अच्छे बिचार अच्छे लोगों के संपर्क से आते हैं मुझे गर्व है कि मैं आपके साथ हूं साथियों यूटूब चैनल में आपका स्वागत है और साथियों जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर दें और मोनीटर लिजड हमें रिलीज करना है प्रकृतिक परवेश में कुछ नहीं मिलता इस दुनिया में मेहनत के बिना मेरा साया भी मुझे मिला तो धूप में मिला बिना जहरवाला बिना जहरवाला बोईरा यानि मोनीटर लिजड साथियों मेरा हिंदुस्तान जिन्दाबाद मेरा भारत देश जिन्दाबाद बेटी है तो देश है हर बेटियों की सुरच्छा इस देश की सुरच्छा जै हिन जै भारत और हम गर्व से कहेंगे बंदे मातरम